माँ दुर्गा की पूजा बहुत ही विधि विधान से करनी चाहिए। मान्यता है कि नवरात्रि के नौ दिनों में जो भी देवी माँ की पूजा सच्चे मन से करता है उसे माँ दोनों हाथों से आशीष प्रदान करती हैं। कहते हैं कि नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा बहुत ही साज और श्रृंगार के साथ करनी चाहिए। माँ के साथ भक्त को खुद भी काफी सजना संवरना चाहिए, क्योंकि इससे भक्त की खुशी जाहिर होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि पर देवी दुर्गा पृथ्वी लोक पर आती हैं और अपने सभी भक्तों की हर एक मनोकामना की पूर्ति करती हैं। ऐसे में आइए जानते हैं, अगर आप नवरात्रि में घर में माता की चौकी लगा रहे हैं तो आपको कलश स्थापना कैसे करनी है और इसका शुभ मुहूर्त क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कैसे करें घट स्थापना। अगर आप अपने घर में कलश स्थापना करना चाहते हैं तो सबसे पहले पूजा स्थल को एकदम साफ कर लें। इसके बाद एक मिट्टी का बर्तन लें और उसमें साफ जगह की मिट्टी डालें या फिर उसमें जौ को बो दें। पानी का छिड़काव जरूर करें। कलश स्थापना के लिए सामग्री के रूप में आप मिट्टी, मिट्टी का घड़ा, मिट्टी का ढक्कन, कलावा, जड़ा वाला नारियल, जल, गंगा जल, लाल रंग का कपड़ा, एक मिट्टी का दीपक, मोली, थोड़ा सा अक्षत और हल्दी जरूर ले लें। अब जान लेते हैं कि पूजा स्थल पर कलश आपको कैसे स्थापित करना है। कलश में जल, अक्षत और कुछ सिक्के डालकर ढक दें। कलश पर गोबर का स्वास्तिक बनाएं। फिर कलश को मिट्टी के ढक्कन से ढक दें और फिर उस पर चुनरी से आपको नारियल बांध देना है। आपको नारियल पे चुनरी जरूर बांधनी है। अगर आप अखंड दीपक जला रहे हैं तो कलश के निकट ही बड़ा सा दीपक जला कर रख दें और समय समय पर घी डालते रहें। कलश के बगल में ही आटे और रोली से नवग्रह के स्वरूप बनाएं। अब मां दुर्गा की फोटो या मूर्ति को आप चुंदरी, मां का शोले श्रृंगार और उन्हें फल फूल मिठाई जरूर अर्पित करें। पूजा करने के बाद दुर्गा सप्तशती का सच्चे मन से पाठ करें। इस दौरान कवच, अरगला, किलक और क्षमा याचना का पाठ जरूर करें। अंत में आरती करें और सबको प्रसाद बांटें। सुबह शाम माता रानी की आरती करना ना भूलें। अब घट स्थापना करने से पहले आपको शुभ मुहूर्त का जानना बेहद जरूरी है। तो आपको बता दें, इस साल shardiya navratri पर घट स्थापना के लिए दो शुभ मुहूर्त हैं।
एक शुभ मुहूर्त प्रातः काल में है और दूसरा शुभ मुहूर्त दोपहर में है। आइए आपको विस्तार से समय बता देते हैं। कलश स्थापना का पहला शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से सुबह सात बजकर बाईस मिनट तक का है। माता रानी के भक्तों को घट स्थापना के लिए एक घंटा छह मिनट का शुभ समय प्राप्त हो रहा है। जो लोग सुबह में कलश स्थापना करना चाहते हैं उनके लिए यह समय ठीक है। बाकी आप दूसरे शुभ मुहूर्त में भी ये स्थापना कर सकते हैं। नवरात्रि की घट स्थापना के लिए दूसरा शुभ मुहूर्त जान लीजिए। प्रातः ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से बारह बजकर तैंतीस मिनट का मुहूर्त बहुत ही शुभ बताया गया है। सुबह के बाद दिन में कलश स्थापना के लिए सैंतालीस मिनट का शुभ मुहूर्त है। आप इस बीच माता रानी की पूजा अर्चना करें और साथ ही इसी शुभ मुहूर्त में घट स्थापना जरूर करें।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।